हेलो, नमस्कार, जय हिंद। <clears throat> किसानों का आंदोलन तो आपने खूब देखा होगा कि किसानों के रास्ते में जो किले बिछा दिए गए हैं, उन उन पर लाठियों का बौछार कर किया जा रहा है इत्यादि आपने खूब देखा होगा। किसान आंदोलन जो 2022 में भी खूब हुआ था, कई साल तक, चार सालों चलता रहा किसान आंदोलन। अब फिर से किसान आंदोलन 2.0 स्टार्ट हो गया है। तो किसान आंदोलन जो स्टार्ट हुआ है उसको आपने खूब न्यूज़ में देखा होगा, लेकिन किसान आंदोलन क्यों कर रहे हैं, क्या कारण है कि किसान आंदोलन कर रहे हैं, MSP क्या है, दिल्ली क्षेत्र के आसपास धारा 144 लगा दी गई है, लेकिन धारा 144 क्या होता है, किसान आंदोलन क्यों कर रहे हैं, स्वामीनाथन आयोग क्या है और MSP किस प्रकार की से काउंट की जाती है इत्यादि के बारे में सब कुछ संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो में बने रहें तथा वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलती रहे। देखते हैं किसान आंदोलन के बारे में। सबसे पहले मांग की बात करें कि किसान किस चीज़ की मांग कर रहे हैं। मांग तो वो लोग MSP के गारंटी की मांग कर रहे हैं, एक ऐसे कानून की मांग कर रहे हैं, एक ऐसे कानून की डिमांड कर रहे हैं सरकार से जो MSP की गारंटी लेता है। MSP का मतलब होता है न्यूनतम समर्थन मूल्य, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। मतलब न्यूनतम समर्थन मूल्य का मतलब कि उनके फसल के लिए कम से कम उतना मूल्य का, उनके फसल कम से कम उतने मूल्य की बाजार में बिकनी चाहिए, उतना मूल्य से कम कोई खरीदेगा नहीं और उतना मूल्य से कम जो है, क्योंकि सरकार का वो रेट होगा और सरकार उतने मूल्य पर खरीदेगी। अभी इस डिटेल्स में हम इसके बारे में अभी समझाएं किसी स्लाइड में। इससे पहले आपको बता दें कि 2022 में भी किसान आंदोलन हुआ था, इसी को लेकर, MSP को लेकर ही 2022 में किसान आंदोलन हुआ था। उस समय सरकार ने वादा किया था कि MSP को लागू करने के लिए एक समिति गठित कर देंगे और समिति गठित करके MSP के लिए उस पर विचार करके MSP लागू कर देंगे, लेकिन अभी तक लागू नहीं कर पाई सरकार। अन्य मांगे क्या है सरकार के, किसानों की अन्य मांग क्या है? सबसे महत्वपूर्ण मांग तो MSP ही है। सबसे महत्वपूर्ण मांग MSP है, जो स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश पर, स्वामीनाथन आयोग के अनुसार MSP मांग की जा रही है। अभी स्वामीनाथन आयोग क्या है, MSP कैसे काउंट की जाएगी अभी बता रहे हैं। अभी फिलहाल मान देख लें कि अन्य क्या मांगे हैं किसानों की। अन्य मांगे भी है, सिर्फ MSP नहीं है। अन्य मांगे है कि स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू किया जाए। कि स्वामीनाथन आयोग ने, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जिस आयोग की अध्यक्षता कर रहे थे उसे स्वामीनाथन आयोग कहा जाता है। किसानों को उसे राष्ट्रीय किसान आयोग भी कहा जाता है। तो राष्ट्रीय किसान आयोग अथवा स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू किया जाए। उनकी सिफारिशें क्या है अभी बता रहे हैं। अन्य मांगे ये है और क्या है, किसानों और मजदूरों के लिए पेंशन की व्यवस्था की जाए।
कृषि ऋण माफ की जाए। जो कृषि ऋण है, किसानों पर जो ऋण है उस ऋण को माफ कर दिया जाए तथा लखीमपुर खीरी हिंसा के पीड़ितों के लिए न्याय दी जाए। लखीमपुर खीरी में किसान आंदोलन के समय जो है कि लखीमपुर खीरी में कुछ किसानों पर गाड़ियां चढ़ा दी गई थी और गाड़ियां चढ़ा के करके कई किसानों को मा, मार दिया गया था। गाड़ी चढ़ा करके कई किसानों को मार दिया गया था। तो वो गाड़ी चढ़ाने वाले कौन थे, उन उनको किन किनका समर्थन प्राप्त था, इस बारे में जो है कि और किसान जो मृत्यु को प्राप्त हो गए उनको न्याय दिलाने के लिए उन, <clears throat> उनके न्याय के बारे में ये आवाज़ उठाई जा रही। तो ये सब अन्य मांगे हैं किसानों की। बाकी सबसे महत्वपूर्ण मांग तो MSP है। MSP के बारे में देख लेते हैं। MSP का मतलब होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य, वह दर जिस पर सरकार किसानों से फसल खरीदती है। यानी कि किसी चीज़ की MSP अगर निर्धारित कर दी गई है तो वह न्यूनतम दर होगी जिस दर पर सरकार किसानों से फसल खरीदेगी और उस दर से नीचे कोई भी जाकर फसल नहीं खरीदेगा। क्यों नहीं खरीदेगा? क्योंकि बेचेगा नहीं किसान। सपोज करें अगर सपोज करें अगर पच्चीस रुपये गेहूं की गेहूं की कीमत अगर पच्चीस रुपये निर्धारित की गई MSP, तो एम एस पच्चीस रुपये में सरकार किसानों से फसल खरीद रही, गेहूं खरीद रही है, तो पच्चीस से कम पर किसान किसी को क्यों बेचेगा? नहीं बेचेगा। तो इसलिए इससे कम पर मार्केट में नहीं बिकता है MSP जब लागू हो जाती है। तो बाईस फसलों पर इस समय MSP लागू है, जो कोई कानून MSP लागू, बाईस फसलों पर इस समय जो MSP लागू है, जिसमें से सोलह खरीफ की फसलें हैं, सोलह फसलें खरीफ की हैं, छह रबी की हैं और दो व्यावसायिक फसलें हैं। इन फसलों पर MSP न्यूनतम समर्थन मूल्य <clears throat> दिया गया है इन बाईस फसलों पर। और एक फसल है गन्ना, इस गन्ना पर एफआरपी लागू है। एफआरपी का मतलब होता है fair and remunerated price, fair and remunerated price यानी कि उचित और लाभकारी मूल्य, जो उचित होगा, जो लाभ के अनुसार होगा, यानी कि उचित और लाभकारी मूल्य। तो गन्ना पर एफआरपी लागू होता है, उचित और लाभकारी मूल्य। बाकी कुछ फसलें हैं जो बाईस फसलें हैं उन पर MSP लागू किया गया है। निर्धारण, इसका निर्धारण कौन करता है? कृषि और मूल्य आयोग, कृषि और मूल्य आयोग सीएपीएफ, सीएसीएफ यानी कृषि और मूल्य आयोग, कृषि और मूल्य आयोग इसका निर्धारण करता है। इसकी स्थापना जो है यानी कि कृषि और मूल्य आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। ये सिफारिश करता है, दरअसल निर्धारण क्या, ये सिफारिश करता है, कृषि और मूल्य आयोग सिफारिश करता है MSP के लिए, और उस पर अंतिम निर्णय जो है आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति लेती है। उस पर अंतिम निर्णय जब इसके सिफारिश के अनुसार यानी कि कृषि और कृषि लागत और मूल्य आयोग जब सिफारिश करेगा किसी पर किसी फसल के MSP के लिए इत्यादि, तो इसका इसका सिफारिश को आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति तक भेजा जाएगा और ये मंत्रिमंडल समिति इस पर अंतिम निर्णय लेगी। इस समिति के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, यानी कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में यह समिति गठित होती है।
M S M S P ये लागू कैसे होती है? देखिए सीएपीएफ द्वारा, यानी कृषि लागत और मूल्य आयोग इस पर विचार करके, इस पर विचार करके निकालती है कि उनका लागत कुल कितना लगा है। उस लागत के अनुसार फिर इस पर तीन नियम बनाए गए हैं, तीन नियम। तीन नियम के अनुसार एक होता है एट टू, एक नियम होता है एट टू, एक होता है eight two plus F L और एक होता है सी टू। एट टू क्या है? प्रत्यक्ष लागत। एट टू का मतलब होता है कि किसान की उस फसल को उपजाने में प्रत्यक्ष रूप से कितनी कुल लागत हुई है। प्रत्यक्ष रूप से लागत क्या होगा? प्रत्यक्ष रूप से बीज में लागे गया, प्रत्यक्ष रूप से सिंचाई में, प्रत्यक्ष रूप से खाद में, उर्वरक में, यानी कि बीज, उर्वरक, कीटनाशक, श्रम, सिंचाई इत्यादि जो प्रत्यक्ष रूप से पैसे खर्च हो रहे हैं, तो प्रत्यक्ष लागत किसान का कितना लगा है, इसे बोलते हैं ए टू। पहला नियम यह है। दूसरा नियम है A two plus F L. A two plus F L का मतलब कि प्रत्यक्ष लागत कितना लगा है उसमें अगर हम एफ एल जोड़ दें, एफ एल का मतलब अवैतनिक पारिश्रमिक श्रम, अवैतनिक पारिवारिक श्रम, अगर एफ एल जोड़ दें तो ये हो जाता है दूसरा नियम A two plus F L. मतलब कि अगर इतना तो लगा है, बीज का पैसा लगा है, उर्वरक का लगा, कीटनाशक का लगा, श्रम का, सिंचाई का लगा है, लेकिन अगर किसान के परिवार वाले जो उसमें काम किए हैं अथवा किसान ने भी जो उसमें काम किया है उसका श्रम तो नहीं जोड़ा गया है ना, तो किसान के परिवार वाले जो काम किए हैं अथवा किसान जो काम किया है उसका भी श्रम जोड़ना चाहिए, तो इसलिए उसका श्रम जोड़ दिया जाता है, इसी को एफ एल बोलते हैं, अवैतनिक पारिश्रमिक श्रम। तो दूसरा नियम हो जाएगा A two plus F L. तीसरा नियम हो जाएगा सी टू। सी टू का मतलब A two plus F L, यानी कि A two plus F L ये वाला, और इसी में जोड़ देंगे किसानों की स्वामित्व वाली भूमि। ए टू का मतलब प्रत्यक्ष लागत, प्रत्यक्ष लागत तो जो लगा है लगा ही है। उसके बाद एफ एल का मतलब अवैतनिक, अवैतनिक पारिश्रमिक श्रम, यानी कि किसान तथा उसके परिवार वाले जो काम किए उसमें उसको तो श्रम नहीं दिया गया, उसको तो पैसा नहीं दिया गया, तो उसको इसमें जोड़ देंगे। तथा किसानों की स्वामित्व वाली भूमि, किसानों की जो भूमि होती है उसका भी कोई रेंट तो होता है ना किसानों की भूमि का, तो उसका भी रेंट उसमें जोड़ देंगे। किसानों की भूमि, अगर किसान अगर दूसरे से कोई पैसा लेगा, सॉरी दूसरे से भूमि लेगा तो उसको पैसा देना पड़ेगा, पैसा चुकता करना, रेंट देना पड़ेगा भूमि के लिए। तो इसलिए अगर किसान की खुद की भूमि है तो उसका भी तो कुछ रेंट बनता है ना, तो इसलिए किसानों की स्वामित्व वाली भूमि इसमें शामिल की जाएगी। ए टू, ए टू यानी कि प्रत्यक्ष लागत, एफ एल यानी कि अवैतनिक पारिवारिक श्रम और किसानों की स्वामित्व वाली भूमि, इन तीनों को जोड़ देंगे तो इसे बोलेंगे सी टू। तो यही तीन नियम है। MSP लागू कैसे होती है? MSP लागू करने के लिए उत्पादन ला, लागत निकालने के लिए, यानी कि उत्पादन लागत निकालने के लिए यही तीन नियम है। एक ए टू है, एक A two plus F L है और तीसरा है सी टू, यही तीन नियम है।
अब स्वामीनाथन आयोग क्या है और इस आयोग ने किस प्रकार MSP निकालने की सलाह दी थी? क्योंकि कोई भी आयोग सलाहकारी संस्था होता है, आयोग सलाह ही देता है। तो स्वामीनाथन आयोग जो है कि स्वामीनाथन आयोग, इसका ही अन्य नाम है राष्ट्रीय किसान आयोग। इसका नाम ही है राष्ट्रीय किसान आयोग। लेकिन इसकी अध्यक्षता डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने की थी, वहीं हरित क्रांति के जनक वाले डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने की थी, इसीलिए उनके नाम पर इसे स्वामीनाथन आयोग भी कहते हैं। इसका गठन 2004 में किया गया था। इस स्वामीनाथन आयोग का गठन 2004 में हुआ था, जिसके अध्यक्ष एम एस स्वामीनाथन थे, वहीं हरित क्रांति के जनक। देश में खाद्य एवं न्यूट्रिशन सिक्योरिटी के लिए रणनीतियाँ, इसने बहुत सारे सुझाव दिए थे स्वामीनाथन आयोग ने, जिसमें से महत्वपूर्ण सुझाव मैं आपके सामने प्रदर्शित कर रहा हूँ। देश में खाद्य एवं न्यूट्रिशन सिक्योरिटी के लिए रणनीतियाँ तैयार करना, यानी कि देश में खाद्य के लिए, यानी कि फसल उत्पादन के लिए तथा न्यूट्रिशन, यानी कि न्यूट्रिशन के न्यूट्रिशन योग्य खाद्य के लिए इसमें के लिए रणनीति बनाना, जिससे खाद्य जो अच्छी अच्छी क्वालिटी का खाद्य डेवलप किया जा सके, खाद्य पदार्थ अच्छी क्वालिटी का। फार्मिंग सिस्टम की प्रोडक्टिविटी और स्थिरता में सुधार करना, फार्मिंग सिस्टम यानी कि उत्पादन, किसानों के उत्पादन जो है फार्मिंग सिस्टम है उस पर उसमें डेवलपमेंट करना, उसे अच्छी गुणवत्ता का बनाना और उसमें सुधार करना। वैश्विक कीमतें गिरने पर किसानों को आयात से बचाना, जब वैश्विक स्तर पर कीमतों में कमी हो जाती है तो उसको किसानों से आयात आयात से बचाना किसानों को। और इसने सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यह है एम एस MSP के लिए इसने C two plus fifty percent C two plus fifty percent मूल्य MSP हेतु सुनिश्चित किया। स्वामीनाथन आयोग ने बताया कि अगर MSP दी जाए, किसानों को MSP दी जाए, जब दिया जाए तो MSP किस आधार पर दिया जाए, सी टू सिट्टी को ले लिया जाए और सी टू जितना भी आता है उसका 50 परसेंट और भी जोड़ दिया जाता है। जैसे अगर सी टू हंड्रेड रुपया आता है तो पचास इसका आधा फिफ्टी परसेंट कितना है, फिफ्टी हो जाएगा, तो इन दोनों को जोड़ के वन हंड्रेड वन फिफ्टी रुपया दिया जाए। अगर सी टू हंड्रेड आता है तो इसको हंड्रेड नहीं वन फिफ्टी दिया जाए MSP के तौर पर। सी टू क्या है, अभी हमने बताया सी टू क्या है। सी टू है ए टू यानी कि प्रत्यक्ष लागत प्लस एफ एल यानी कि अवैतनिक पारिवारिक श्रम प्लस किसानों की स्वामित्व वाली भूमि, ये तीनों मिलाकर जो होता है, ये तीनों मिलाकर सी टू कहलाएगा। तो तीनों मिलाकर जो जितना भी खर्चा उसका आएगा किसान का, उसका 50 परसेंट और उसमें जोड़ देंगे और वहीं MSP हो जाएगा। ये स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट है और इसी की डिमांड कर रहे हैं, इसी की मांग कर रहे हैं किसान और इसी के लिए आंदोलन चला रहे हैं। प्रशासन ने धारा 144 लगा रखी है, तो धारा 144 के बारे में एक मिनट बात कर लेते हैं कि धारा 144 क्या होती है।
कारण किसी उपद्रव या घटना के संभावित खतरे को रोकने के लिए धारा 144 लागू की जाती है। किसी भी उपद्रव या घटना के संभावित खतरे को, किसी उपद्रव की संभावना हो या घटना की संभावना हो, धारा 144 लागू दी जा, कर दी जाती है। ये मजिस्ट्रेट द्वारा लागू की जाती है, प्रशासनिक मजिस्ट्रेट द्वारा। मजिस्ट्रेट कई प्रकार के होते हैं, तो न्यायिक मजिस्ट्रेट भी होते हैं, प्रशासनिक मजिस्ट्रेट भी होते हैं। तो प्रशासनिक मजिस्ट्रेट के द्वारा इस धारा 144 को लागू की जाती है। एक निर्दिष्ट क्षेत्र में चार या अधिक लोगों के इकट्ठा होने पर रोक होती है। जहां धारा 144 लग जाती है वहां पर कहीं भी चार लोग अथवा इसे चार से अधिक लोग, चार से अधिक लोग वहां पर जहां धारा 144 लग जाती है वहां पर चार से अधिक लोग इकट्ठा एक साथ होकर चल नहीं सकते, एक साथ इकट्ठा नहीं हो सकते इत्यादि। हथियार रखने की अनुमति नहीं होती है अथवा ले जाने पर भी प्रतिबंध होता है, और अगर इसका उल्लंघन किए तो तीन वर्ष, अधिकतम तीन वर्ष तक का कारावास का दंड भी मिलता है। आवाजाही पर प्रतिबंध होता है, आवाजाही पर प्रतिबंध होता है। हाँ, अकेले आना चाहें अथवा दो लोग आना जाना आ, आ, एक साथ जाना चाहें तो जा सकते हैं शांतिपूर्ण रूप से, लेकिन एक साथ इकट्ठा होकर नहीं जा सकते। शिक्षण संस्थान बंद कर दिए जाते हैं क्योंकि शिक्षण संस्थान में बहुत सारे लोग होंगे, तो हमने बताया कि पाँच से अधिक लोग इकट्ठा नहीं हो सकते और शिक्षण संस्थान खुले जा रहेंगे तो पाँच से अधिक लोग इकट्ठा हो ही जाएंगे, तो इसलिए शिक्षण संस्थान बंद कर दिए जाते हैं। जनसभा तथा रैली पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है क्योंकि जनसभा और रैली में अधिक लोग इकट्ठा होते हैं, पाँच से अधिक लोग। इंटरनेट एक्सेस को ब्लॉक करने का अधिकार होता है। इंटरनेट एक्सेस को ब्लॉक करने का अधिकार, यह अधिकार होता है कि वहाँ उस विशिष्ट क्षेत्र में इंटरनेट एक्सेस को ब्लॉक कर दिया जाए, वहाँ इंटरनेट ही ना चले। तो मुझे लगता है कि MSP क्या है, MSP कैसे काउंट की जाएगी और स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश के अनुसार MSP कैसे काउंट की जाती है, इसके बारे में आप लोग समझ गए होंगे। अगर ये इसके बारे में समझ गए हैं, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलते रहे।